हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों घर बैठे आप अपने यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया में आधार सीडिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आपका यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया का बैंक खाता है और अगर आप अपने बैंक खाता के साथ आधार सीडिंग करना चाहते हैं तो दोस्तों कहीं भी जाए बिना भी आप अपना घर बैठे ही आधार सीडिंग जो है वो आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी गूगल या क्रोम ब्राउज़र पर जाना है और जस्ट npci टाइप करके आपको सर्च कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप npci लिख करके सर्च करोगे तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है npci का वो आप देख सकते हो, N P C I dot O R G dot in. ये जो पेज है दोस्तों, जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है आप ये देख सकते हो। आपको इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही हम npci के ऑफिशियल वेब पेज पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने npci का वेबसाइट जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा और ये कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहीं पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा दोस्तों कंज्यूमर का, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कंज्यूमर का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे आपको कंज्यूमर के ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंज्यूमर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको कई सारे ऑप्शन जो हैं वो देखने को मिल जाएगा। यहीं पे एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा भारत आधार सीडिंग इनेबलर बेस का, ये देख सकते हैं। आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है, भारत आधार सीडिंग इनेबलर बेस के ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप भारत आधार सीडिंग इनेबलर बेस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों एक सेकेंड यहाँ पे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने थोड़ा सा पेज लोडिंग लेने के बाद इस तरह से इंटरफेस जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो जो बैंक में आप आधार सीडिंग कर सकते हो उस बैंक के यहाँ पे कई सारे बैंक्स जो हैं वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि इन सभी बैंकों में आधार सीडिंग जो है घर बैठे कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एक मेन्यू का आइकन दिखेगा, देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक मेन्यू का आइकन दिखेगा। इसी मेन्यू के आइकन के ऑप्शन पे ही क्लिक करना है और जैसे ही इस पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आधार सीडिंग का, देख सकते हैं आधार सीडिंग का ऑप्शन दिख गया है। तो आपको सिंपली आधार सीडिंग के इस वाले ऑप्शन पे दोस्तों क्लिक कर देना है। आधार सीडिंग के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपका जो भी आधार कार्ड का नंबर है, एक सेकेंड हम यहाँ से ना डेस्कटॉप साइट ऑन कर देते हैं ताकि आपको बेटर व्यू और थोड़ा सा बेटर गाइड आपको अच्छे से मिले। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एक सेकंड सीजन एक्सपायर्ड हो गया तो मैं फिर से यहाँ पे एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप मेन्यू के आइकन के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करोगे, देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आपको जैसे ही आप मेन्यू के आइकन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा और आधार सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नया इंटरफेस कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है, मैं यहाँ से डेस्कटॉप साइट ऑन है हमारा, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको सिंपली जो आधार कार्ड का नंबर है वो आप यहाँ यहाँ अपना आधार नंबर जो है यहाँ पे अपना डाल दीजिएगा। चार चार डिजिट करके चार डिजिट यहाँ, चार डिजिट यहाँ, चार डिजिट यहाँ पे आपका ले लेगा। ठीक है, जो भी आधार नंबर है वो डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर सीडिंग में मैं यहाँ पे जूम कर देता हूँ थोड़ा सा। रिक्वेस्ट फॉर यहाँ पे देख सकते हो, रिक्वेस्ट फॉर आधार में यहाँ पे आपको सीडिंग के ऑप्शन दिखेगा तो सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बैंक सेलेक्ट करना होगा कि किस बैंक में आप अपना आधार सीडिंग जो है वो आप करना चाहते हो। तो यहाँ पे कई सारे बैंक्स के ऑप्शन से अवेलेबल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे कई सारे बैंक्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको union bank of India select कर लेना है। यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया सबसे नीचे ही आपको देखने को मिल जाएगा। यूको बैंक के नीचे आपको यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया के ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सीडिंग टाइप पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आपको कई सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे fresh seeding, movement from one bank to other bank का और यहाँ पे मूवमेंट, ये तीन ऑप्शन आपको मिलेगा। सबसे पहले मैं फ्रेश सीडिंग की बात करूँ तो दोस्तों आज तक आपने कभी भी अपना किसी भी बैंक के साथ आधार सीडिंग नहीं किया है, मतलब आज तक आपका कोई भी बैंक के साथ आधार सीडिंग नहीं हुआ है, तो उस कंडीशन में आप फ्रेश सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। देखो आधार सीडिंग होता क्या, थोड़ी सी मैं आपको जानकारी यहाँ दे देता हूँ। आधार सीडिंग करने से क्या बेनिफिट होता है कि दोस्तों गवर्नमेंट के तरफ से जितनी भी कोई भी सब्सिडी वगैरह आती है, जैसे कि एलपीजी गैस की सब्सिडी या पीएम किसान सम्मान निधि योजना का कोई भी पेमेंट वगैरह, या फिर npci के माध्यम से गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी पेमेंट आता है, तो जिस बैंक खाते में आपका आधार सीडिंग रहेगा उसी बैंक खाते में आपका पेमेंट आएगा, ठीक है। तो आपको सिंपली बात बता दूं तो फ्रेश सीडिंग आज तक आपने किसी भी बैंक में नहीं की है, पहली बार आप यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया में अपना आधार सीडिंग कर रहे हो, तो उस कंडीशन में आपको फ्रेश सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको सिंपली फ्रेश सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। लेकिन दोस्तों मान के चलो मेरा पहले एक एसबीआई बैंक में आधार सीडिंग हो रखा था, अब मैं इसे हटा करके करना चाहता हूँ अपना यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया में, तो उस कंडीशन में यहाँ पे movement from one bank to other bank के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। हालांकि मेरा जो है, मेरा कंडीशन में मेरा यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया में मैं पहली बार अपना आधार सीडिंग कर रहा हूँ, तो उस कंडीशन में मुझे फ्रेश सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपसे अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, जो भी आपकी खाता संख्या है, अकाउंट नंबर जो है आपका वो आप यहाँ पे भर लीजिएगा। अकाउंट नंबर दोनों जगह यहाँ पे आपको भर लेना है, यहाँ पे भी अकाउंट नंबर और खाता संख्या, अकाउंट नंबर आने की होता है खाता नंबर, ठीक है। जो भी आपका खाता नंबर जो होगा वो आपके पासबुक में लिखा होगा, आपका जो बैंक का पासबुक मिला होगा ना बैंक की तरफ से, उसमें लिखा होगा। तो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे भर लेना है और यहाँ पे भी अकाउंट नंबर खाता संख्या भर लेना है। भर लेने के बाद आपको यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन जो है वो आप पढ़ सकते हैं। बाकी मैंने यहाँ पे टिक मार्क कर दिया है, आप एक बार पढ़ लीजिएगा। फिर यहाँ से भी टर्म एंड कंडीशन पढ़ लीजिएगा। उसके बाद जो एक कैप्चा कोड है दोस्तों, ये आपको कैप्चा कोड यहाँ पे नीचे इंटर the inter above captcha में यहाँ पे ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पे भर लेना है। जैसे ही कैप्चा कोड भर लोगे उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोसीड का, आपको सिंपली प्रोसीड के ऑप्शन पे दोस्तों क्लिक कर देना है। दोस्तों प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको कई सारे टर्म एंड कंडीशन फिर से देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको एक ऑप्शन एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो भी आपके आधार के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी जाएगी। वो ओटीपी आपको यहाँ पे भर देना है और ओटीपी भर देने के बाद सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट का जैसे ओटीपी डाल दोगे तो आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप ओटीपी वेरीफाई करके सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे, उसके बाद दो वर्किंग डेज़ के अंदर, जो भी बैंक का दो वर्किंग डेज़ होता है, दो वर्किंग डेज़ के ही अंदर आपका यूनियन बैंक का के साथ आपका आधार सीडिंग जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये npci के पोर्टल से भी आप ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हो। हालांकि ऑनलाइन यहाँ पे नहीं होता है तो आप डायरेक्टली अपना बैंक का ब्रांच जा करके भी आप अपना आधार सीडिंग जो है वो बहुत आसानी से कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कोई भी डाउट या किसी प्रकार की पूछताछ के लिए आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you, thanks for watching the video.